आज हमारे साथ बहुत धर्म के जानकार सुधीर राचिंग जी हैं और हम उन्चे जानेंगे कि पाली भाषा में वन और गोतर का मतलब क्या होता है सुधीर राचिंग जी बताइए हमें देखे पाली भाषा में जो ये शब्द है इसको बोलते हैं वन वन का मतलब है वे आधाणें और पूड़ाणें और इसका पाली में कोई ऐसा मतलब नहीं है कि ये वर्ग है या कोई क्लास है या क्लासिफिकेशन है जैसा कि आम बोलचाल में कहते हैं कि वन एक क्लासिफिकेशन है जैसे बलब बोला जाता है कि चार वन है क्योंकि वहाँ वर्ग को वग बोला जाता है पाली में तो वन क्या है वन बेशीकली वन पाली में या वन का मतलब होता है रंग कला जैसे हम कहते हैं श्वेत वन या सेत वन पाली में कहेंगे तो सेत वन या स्वेत वन सफेद वन का, शाम वन, काले वन का, काले रंग का या पीत वन बोलेंगे, पीत का मतलब है पीले वन का या लोहित वन बोलेंगे, रक्त वन बोलेंगे, लाल वन का, लाल रंग का हरित वन का मतलब है हरे रंग का, नील वन का मतलब है नीले रंग का ये ऐसे करके वण का मतलब सीधा-सीधा स्पष्ट है कि पाली में इसको रंग बोलते है अब वण की दिक्तत क्या है और परिशानी क्या है कि जब भारत में सारे लोग यहां रहते थे और सब लोग मुल निवासी यहां के थे तब यहां सिर्फ रंग था इसका मतलब कलर और कोई मतलब नहीं था मगर जब कुछ बहार से लोग आए जिनके चेहरे का रंग कोई थाई नहीं और वो सफेद रंग होता था उनका तब पहली वार यहां रंग के उपर विभाजन हुआ और विभेद हुआ क्या हुआ हमारे जो इधर मूल लिवाजी लोग थे उन्होंने कहा कि हम हैं वर्ण वाले लोग और ये रंग से फीके हैं बेरंग हैं इनका कोई रंग नहीं है विदाउट कलर हैं तो उनको कहा अवर्ण यानि के अवर्ण बिना रंग के बेरंग वाले तो दो लोगों का विवजन हुआ यहां एक रंग वाले जिनका रंग यहां चुकि यहां का भारत की जलवाईव गरम जलवाईव है तो यहां के रंग काले और पक्के होते हैं और जो लोग बहार से आए वो सफेद रंग थे क्योंकि वो बहुत ठंडे प्रदेशों से आए तो उनका रंग को इत्था नहीं तो उनको आवण कहा और इस तरह से विवाजन हुआ फिर मिक्स उनके और यहां की जो संतानों से मिक्स संताने आई या जो मिक्स लोग आए उनको कहा संकर वन एक तीसरा वन भी आया संकर माने हाइब्रिड होता है संकर पाली में भी संकर नाम है संकर नशल बोलते हैं इसको या संकर वर्ड या संकर वर्ड या संकर वन इसका मतलब है एक मिक्स लाया और उस मिक्स को या संकर वर्ड को hybrid को एक तीसरा वर्ण बना यह तीन वर्ण थे अब तीन वर्णों के यह लोग थे और तीन वर्णों में जिनका रंग अच्छा माना जाता था उनको सुवर्ण बोलते थे सू वन माने अच्छा होता है, सू वन माने अच्छा रंग, देखने में अच्छा लगे, और जो बाहर के लोग आए, जिनको अच्छा नहीं मानते थे, वो अवन हो गए, यानि कि उनके कोई रंग नहीं था, डिश्टी बुसन यहां तक था, यहां तक तो बात ठीक थी, मगर बात में जो वन बनाए गए, वो वन पाली में कई दिखाई नहीं देते, जिसमें यह कहा गया है कि छत्रिय वन, छत्रिय वन इसलिए पाली में एक्जिश नहीं करता, क्योंकि पाली में छे वर्डी नहीं है, जब छे वर्डी नहीं है, तो छेत्रिय वर्ड नहीं है, क्यों उस समय तक हतियार भी कोई खास नहीं होते थे और पहले तो लोग हतियार थे थे भी नहीं तो युद्ध भी नहीं होता था, संगट सेनाई भी नहीं थी और युद्ध भी नहीं होते थे तो छेतिये वर्ड, छे वर्ड पाली में नहीं है पाली में खेतिये मिलता है यानि जितने भी लोग थे वो खेतिये में काम करते थे इसलिए उनको खेतिये बोलते थे और खेतिये वर्ड को ही जब बाद में भासा का modernization हुआ और उसको बनाई की भासा add की गई और संसकारित की गई तो modification में आदा के और खे जो है उसको 6 भी बोला गया दोनों सब्द चले अभी हम खेत भी बोलते हैं और 6 भी बोलते हैं और आप ध्यान दें कि 6 और खेतिये दोनों एक चीज़ है छेत्री और खेतिये अलग लग चीज़ है मगर छेत्र और खेत एक ही है चेतर फल कितना है और खेतर फल कितना है एक ही बात है मगर चत्रिय कोन है और खेतिय कोन है ये अलग अलग है तो भासा के अंतर से जो खेतिय थे उनको चत्रिय कहा गया और जो चत्रिय थे उनको खेतिय कहा गया भारत के सारे के सारे लोग आज भी खेती हैं क्योंकि काम ही वहाँ दो थे उस समय या तो खेत में छितर में काम करना और या जंगा से जाके पश्चों का शिकार करके उनका मास, अंडा, मचली और उनका दूद, उनकी खाल, उनकी हड़ियां ले के हाँ, ये प्राइम काम थे, ये ही दो काम थे तो वन वैवस्था जो ये बताई गई है ये पाली के हिसाब से रंग भेद है और ये साफ साफ कहती है कि यहां के जो मूल निवासी है वो काले पके रंगे हैं, उन्हें अपने रंग पे बड़ा गर्ब है और बड़ा गुमान है, क्योंकि वो ये मानते हैं कि वो रंगीन लोग हैं, रंग वाले लोग हैं और जो बहार से आए, वो सफिद लोग है उनका अवन है, उनका कोई रंग रंग नहीं है और गोत जो है, गोत कुल या वन्स गोत कुल या वन्स जैसे गौतम वन्स है या साक्के वन्स है या साक्के कुल है ये जो लाइने चली आ रही है जो वन्सावले चली आ रही है कि हमारे पिता कौन उनके पिता कौन उनके पिता कौन ये गोत उसको बुला जाता है सिंपल सा होता है कि जो जिस कविले में कुल में आता है वो उसके कुल का कविले का मना जाता है वो उसका गोत होता है ये एक जानकारी के लिए पैचान के लिए होता है कि कौन आदमी कहां से समधित है पाली में सिर्फ इतना ही है धन्यवाद